हेलो एवरीवन, मेरा नाम KAVITA MATHUR है और मैं government women's polytechnic college UDAIPUR में TEXTILE DESIGNING की LECTURER हूँ। आज हम थर्ड ईयर में पढ़ाए जाने वाले subject creative TEXTILE DESIGN second, जिसका सब्जेक्ट कोड टी डी तीन सौ आठ है, इसमें डेकोरेटिव HUMAN FIGURES का डिज़ाइन बेडशीट के लिए बनाना है। तो थीम हमारी है डेकोरेटिव HUMAN FIGURES और बेडशीट के लिए बनाना है। इसके लिए हमारे पास प्लेन बेडशीट है और मेथड इसका SCREEN PRINTING है। मिनिमम थ्री कलर्स इसके लिए अलॉटेड है, मैक्सिमम लिमिट नहीं दी गई है। तो किस तरीके से आपको, अ, डेकोरेटिव HUMAN FIGURES को बेडशीट के लिए डिज़ाइन करना है, तो सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि डेकोरेटिव HUMAN FIGURES क्या होता है। वो HUMAN FIGURES जो कि अपने आप में कोई यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स लिए हुए हों, सम इम्पॉर्टेंट और यूनिक कैरेक्टरिस्टिक। तो इन डेकोरेटिव फिगर्स को बनाने के लिए ये कुछ डेकोरेटिव HUMAN FIGURES हैं जिन्हें हम आगे बेडशीट पे डिज़ाइन करेंगे। जो डेकोरेटिव डिज़ाइंस हैं, कोई अच्छे डेकोरेटिव डिज़ाइंस बनाने के लिए क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। तो डेकोरेटिव डिज़ाइन जब हम तैयार करते हैं तो कोई भी डिज़ाइन का, कोई भी मोटिव का या कोई भी फिगर का जो डेकोरेशन है वो संतुलित होना चाहिए, मतलब बैलेंस्ड फॉर्म में होना चाहिए। The decoration must be used in moderation. फिर डेकोरेशन जो है वो स्ट्रक्चरल पॉइंट पे होना चाहिए, अर्थात संरचनात्मक बिंदु पर होना चाहिए, जो कि डिज़ाइन के आकार को प्रबल करने वाला हो, मजबूत करने वाला हो। डिज़ाइन में पर्याप्त बैकग्राउंड स्पेस होनी चाहिए, जिससे डिज़ाइन में सादगी यानी कि सिंप्लिसिटी और डिग्निटी मतलब गरिमा दिखाई दे, मतलब डिज़ाइन के अंदर सादगी और गरिमा का प्रभाव रहे। किसी भी मोटिव का जब डेकोरेशन किया जाता है, डिज़ाइन को जब डेकोरेटिव फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, तो उसका डेकोरेशन सूटेबल फॉर्म में होना चाहिए। अब हम बात करते हैं SCREEN PRINTING की, क्योंकि ये डिज़ाइन हमें SCREEN PRINTING के लिए तैयार करना है। तो SCREEN PRINTING क्या होती है? SCREEN PRINTING बेसिकली एक छपाई का एक मेथड, एक विधि है जिसके ऊपर डिज़ाइन को एक्सपोज कर लिया जाता है। मतलब जो डिज़ाइन हमें कपड़े पे प्रिंट करना है उस डिज़ाइन को स्क्रीन पर एक्सपोज कर लिया जाता है और जिस भी कपड़े के ऊपर प्रिंटिंग करनी है उस कपड़े के ऊपर तैयार स्क्रीन को रखकर और स्क्वीजी की सहायता से कलर को स्प्रेड किया जाता है। इससे स्क्रीन में से कलर पास होके, डिज़ाइन वाले पार्ट में से पास होके और कपड़े के ऊपर डिज़ाइन प्रिंट हो जाता है, छप जाता है। SCREEN PRINTING एक ऐसी टेक्निक है जो बहुत आसानी से की जा सकती है।
जिसमें बिना महँगे उपकरणों का प्रयोग किए हुए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और सबसे बड़ी बात है कि इसको इनकम का साधन बनाया जा सकता है। इस मेथड के द्वारा हम कोई भी फैब्रिक प्रिंट कर सकते हैं। फैब्रिक के अलावा हम बहुत सारी चीज़ों को स्क्रीन के द्वारा प्रिंट कर सकते हैं, पर हम यहाँ बात कर रहे हैं बेडशीट के प्रिंटिंग की। तो SCREEN PRINTING मेथड के द्वारा बेडशीट को बहुत आसानी से और अच्छी तरह से बनाया जा सकता है और बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ इसकी उत्पन्न की जा सकती हैं। हमने जो ऊपर आपको मोटिव दिखाए थे SCREEN DECORATIVE मोटिव्स, उनके द्वारा हमने ये एक बेडशीट पे डिज़ाइन तैयार किया है। इन डिज़ाइन को आप ऑल ओवर फॉर्म में भी ले सकते हैं, बॉर्डर फॉर्म में भी ले सकते हैं, बेडशीट पे किसी भी फॉर्म में इसको आप प्लेस कर सकते हैं, सर्कल फॉर्म में बना सकते हैं। तो ये आपकी डिज़ाइनिंग सेंस है, आपकी जो इमेजिनरी पावर है, उसके हिसाब से आप इसमें डिज़ाइन का प्लेसमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप डेकोरेटिव मोटिव को लेकर और SCREEN PRINTING के द्वारा बहुत सुंदर सुंदर बेडशीट्स को बना सकते हैं। धन्यवाद।